विदेश मंत्री S Jaishankar सऊदी अरब के दौरे पर हैं। Riyadh में वो जीसीसी यानी भारत खाड़ी सहयोग परिषद की बैठक में हिस्सा लेंगे। इस दौरान कई देशों के साथ विदेश मंत्री की द्विपक्षीय बातचीत भी होगी। विदेश मंत्रालय ने कहा है कि जीसीसी भारत के बड़े व्यापारिक साझेदार हैं और ये बैठक सहयोग को और बढ़ाने का अवसर है।
तो एक तरफ जहां अबू धाबी क्राउन प्रिंस जो हैं वो भारत के दौरे पर हैं, वहीं दूसरी तरफ भारत के विदेश मंत्री S Jaishankar जो हैं वो छः दिनों की विदेश यात्रा पर निकले हैं और उनका पहला पड़ाव जो है वो सऊदी अरब है, जहां से वे जर्मनी और फिर स्विट्जरलैंड जाएंगे। इस यात्रा का जो मकसद है वो भी द्विपक्षीय संबंधों को मजबूती देना है और सऊदी अरब में जो दो दिन का उनका दौरा है उसमें वो इंडिया गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल यानी कि जीसीसी की विदेश मंत्रियों की पहली बैठक में हिस्सा लेंगे। इस काउंसिल में सऊदी अरब के अलावा यूएई, बहरीन, कतर, कुवैत और ओमान जो है वो शामिल है। तो काफ़ी प्रभावशाली काउंसिल है ये। और इस बैठक के अलावा प्रधानमंत्री, माफ़ कीजिएगा, विदेश मंत्री जो हैं वो जीसीसी के कई सदस्य देशों के विदेश मंत्रियों के साथ द्विपक्षीय बातचीत भी करेंगे। जीसीसी भारत के एक बड़े व्यापारिक साझेदार के तौर पर उभरा है। इन देश इन देशों में करीब नब्बे लाख भारतीय रहते हैं जो कि इन देशों के साथ संबंधों को पीपल टू पीपल लेवल पर और ज़्यादा मजबूती देते हैं। और दरअसल अगर देखें तो मध्य पूर्व भारत की अर्थव्यवस्था में काफ़ी अहम भूमिका निभाता रहा है। भारत के कुल तेल आयात का करीब दो तिहाई हिस्सा जो है वो मध्य पूर्व के देशों से ही आता है और मध्य पूर्व के देशों से भारत के गहरे होते संबंधों का नतीजा ही है कि जी ट्वेंटी सम्मेलन के दौरान जिसकी की अध्यक्षता भारत ने की, उस दौरान साइडलाइंस में भारत मध्य पूर्व यूरोप इकोनॉमिक कॉरिडोर को लेकर एक सहमति बनी और इसे मूर्त रूप देने की कोशिश की जा रही है। जिसके जिस परियोजना के पूरे होने के बाद भारत से यूरोप की जो यात्रा है वो चालीस फीसदी उसमें समय कम लगेगा, तीस फीसदी जो लागत है वो कम आएगी और साथ ही ये चीन के बढ़ते भू राजनीतिक प्रभाव को भी काटने में सहायक होगा। तो सरकार जो है वो मध्य पूर्व से आर्थिक व्यापारिक हित को तो साध ही रही है, साथ ही साथ इस क्षेत्र में शांति स्थापना पर भी जोर दे रही है। और क्राउन प्रिंस का जो भारत का दौरा है और विदेश मंत्री का जो सऊदी अरब का खासतौर पर जो दौरा है उस मामले में एक और कदम है, एक और कोशिश है।